गंगा नदी भारत की मोक्ष दाइनी नदी मानी जाती हैं कहते हैं कि मन्ने वाली के मुँम में अगर एक बुंद गंगा जल पढ़ जाए तो उन्हें मोक्ष मिल जाता है इस पवित्र गंगा जल पर क्या गोड्स एंड सर्विस टैक्स या फिर जियस्टी लग गया है कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिकारजुन खडगे का एक ट्वीट इसी तरफ इशारा करता है उस ट्वीट में उन्होंने बताया है कि गंगा जल पर 18 फीसदी जियस्टी लग गया है दरसल मलिकारजुन खडगे ने प्रधान मंतर नरेंद्र मोधी को संबंधित एक ट्वीट लिखा उस ट्वीट में लिखा गया है एक आम भारतिय के जन्म से लेकर उसके जीवन के अंत तक मोक्षिदायनी मा गंगा का महत्व बहुत ज्यादा है अच्छी बात है कि आप आज उत्राखंड में हैं पर आपकी सरकार ने तो पवित्र गंगा जल पर ही 18 प्रतिशत GST लगा दिया है एक बार भी नहीं सोचा कि जो लोग अपने घरों में गंगा जल मंगवाते हैं उन पर इसका बोज क्या होगा यहीं आपके सरकार के लूट और पाखंड की पराकाश्ठा है तो वही न्यूस बर्ड इंडिया की टीम ने ये जाननी की कोशिश की तो पता चला कि गंगा जल पर GST लगानी जैसा कोई स्पस्ट नोटिफिकिशन नहीं है हां पैकेज वोटर बोटल पर आवश्य जी एस्टी लगता है ये विवस्ता 25 जनवरी 2018 से ही है अगर पानी 20 लीटर की बोटल में पैक हो तो उस पर 25 फीसदी जी एस्टी लगेगा आने मात्रा की पैकिंग में पैकिस्ट वोटर पर 18 फीसदी की दर से जी एस्टी लगता है चाहे वो बोटल बंद नैचुरल या आर्टिफिशल मेंडरल वोटर हो गंगा वोटर हो या फिर स्प्रिंग वोटर या हिमाले का चल को सब पर जी एस्टी का यही रेट है आपको बता दे कि एरेटिट, मिंडरल, डिस्टिल्ड और मेडिस्टनल आयूनिक बैटरी में उप्योग होने वाला या बोटल बंद पानी को छोड़ कर अन्य किसी भी पानी पर कोई जी एस्टी नहीं है मतलब कि अगर आप गंगा से पानी अपने लोटे या बाल्टी में भर रहे हैं तो उस पर जी एस्टी नहीं है लेकिन उसे गंगा के पानी को कोई व्यक्ती बोटल में बंद कर बीच रहा है तो उस पर जी एस्टी लगेगा साथ ही आपको बता दे कि JST काउंसिल में केंद्र सरकार के साथ साथ सभी राज्यों सरकारों की भागेदारी होती है अगर किसी वस्तु पर JST लगा है तो उसके लिए सिर्फ केंद्र सरकार को ही जिम्मेदार ठहराना ठीक नहीं इस फैसली में राज्यों की भी सहमती है तब ही तो वो प्रस्ताव पास हुआ है सिर्फ केंद्र सरकार की मर्जी से एक भी JST पास नहीं हो सकता